एक निजी संस्था के द्वारा एक ऐसा वाक्या पेश किया जिसकी हरोर तारीफ हो रही है दिव्यांगों के क्रकेट मैच कायोजन किया गया देश भर में दिव्यांग जनों को ससक्त बनाने और उन्हें आत्मनिर्वन करने के मकसद से कई कारीकरम चलाय जा रहे हैं कई सामाजिक संस्था द्वारा दिव्यांग जनों के प्रोतसान के लिए मुहिमें की सुरुआत की गई है दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में ऐसाई अनोखा नजारा देखने को मिला जब दिव्यांग जनों द्वारा करकेट मैच कायोजन किया गया इस cricket match का मुख्य आकरसन का किंद्र यही रहा कि match wheelchair पर दिब्यांग जनादवारा खेला गया जिसमें बैट्समें से लेकर बॉलर और फिल्डर सभी खलाडी wheelchair पर खेलते हुए दिखाई दिये इतना ही नहीं इस cricket match में सभी दिब्यांग खलाडीयों की होसला जफाई करने उत्त पदेश के प्रताब गड़ से सांसद संगम लाल गुपता एंकम टेक्स के कमिशनर साहिद कई पतिष्ट चेहरे पहुँचे जिन्होंने इस cricket match की जमकर सराना की wheelchair cricket association के बैनर तले आयो जो इस cricket match में दिल्ली रेड और दिल्ली ब्लू की टीम के बीच पतियोगता हुई इस match में दिल्ली ब्लू की टीम ने सांदार पतरसन करते हुए 130 रन अपने नाम दर्ज किये इस से पहले दिल्ली ब्लू की टीम ने जीत कर बल्ले बाजी करते हुए 2-19 रन मना इसके जवाब में दिल्ली रेड को 69 रन पर समेट दिया इस मैच में दिली बलू की तरफ से तेजपाल यादम ने नावाद 102 रन की सांदार पारी खेलते हुए मैन आफ दे मैच का खिताब अपने नाम किया इस करकेट मैच में दिब्यांग खिलाडियों की चारा तरफ परसंसा की गई और सभी अधितियों ने खिलाडियों और आयोजकों को बादाई दी आपको बताना है कि दिब्यांग जनों का इस करकेट मैच हर किसी की सजम कर सराना की मेंच में आयोटती ने का कि इस तरह से आयोजन आगे भी लगाता रहा किये जाने चाहिए बरहाल वास्तम में दिब्यांग जनों के लिए किया गया या सरानी प्रयास है लेहाजा दिखना लाजबी होगा कि दिव्यांग जनों को समाज की मुकदारा से जोटने के लिए यह प्रयास कितना कारगर साबित होता लेकिन जरूरी है कि इस तरह कि प्रयास आगे किये जाते रहने चाहिए भारत भूसन दिल्ली समाचार 24 संग्नम्लाल गुपता लोग सभा सांसत परतावगर और राष्टी महामंत्री भारती जन्तापार्टी ओविशी मोर्चे के देखिए इस दिल्ली वील्चेयर क्रिकेट आशोसियंस इसके जो संस्थापक है इसकी जो पूरी टीम है उन्होंने एक ऐसा पहल शुरू किया है एक अपने आप में एक एक अनुठा पहल है एक अनुखा पहल है और ऐसे दिब्लांग जन्लों का क्योंकि देखिए समर्थ हुआन के तो सारे मरतगार होते हैं और ऐसे ब्यक्तियों के लिए टीम बना कर और इनको किरिकेट के मेडान में उतारा गया है तो यह अपने आप में ही एक सारहनी पहल है और मैं बहुत सारी सुपकामनाये इस टीम के जो रेड और गुलू टीम है इसको दे रहा हूँ और उनके जो आयोजाग जो समस्तापक है इस दिल्ली बील चेर आसोसियन किरिकेट के उनको भी सुपकामना दे रहा हूँ कि एक खिलारी आगे वर्ल्ड कप तक जाएं और अपने देश का वैसे भी देश के हमारे पानी प्रधान मंत्री जी खिलारियों का समन बढ़ाने के लिए निवंतर उनका उत्सावर्धन करते रहते हैं हमारे एक विकलांक भाई पहले इनको विकलांक के नाम से जाना जाता था देश के प्रधान मंत्री ने उसको बदलकर इनको दिव्यांक का दर्जा दिया और हर एक इंसान के अंदर एक प्रतिभा होता है और उसके अंदर कहीं न कहीं एक खुनर होता है और जिस तरीके से आज हम इस मैदान में देखने को मिल रहा है इस विल्चेयर के टाइसोशियम की तरफ से कि रिड और ग्रीन एक फिल्ड में है और एक खेल के मैदान में है अभी अपनी पारी खेल रहे हैं तो मैं जनों के सशक्तिकरण को लेकर जनों को सशक्तिकरण के पुद्देश के हमारी सरकार पूरी तरीके से इनके साथ हैं और इनके सशक्तिकरण के लिए देश के प्रधान मंत्री हर संभव हर मलत करते हैं और आज जो यहां पर हमें देखने को मिला है यह बहुत ही इसकी जितनी प किर्केट मैच हो रहा है किस तरीके से दिखा जाया इस को आप विल्चेयर के जो प्लेयोज है उनके शिशक्ति करण की आप शुरुआत भी कहिए और एक ऐसे शुरुआत कहिए जो इनको ये ये शब्द इनके माते से मिटा देगा कि ये कमजोर है ये बिल्कुल भी कमजोर न जम से पूरे विश्व पे आने वाले दिनों में बहुत जल्दी करेंगे ये आप लोग से बाता है स्पोर्ट में बहुत बढ़ी बात कर行 Cities के लिए उसकी लिए सेनापती का आवश्यक होना ब्राइज होताँ कोई भी आप युदि नेमें सेनापती का युद को खेंध। वो पुरे जो टीम होती है उसको निर्धारित करता है उसके युद्ध को निर्धारित करता है ठीक वैसे ही मैं ये मानती हूँ कि मैं मेरे टीम की सेना पती हूँ और मैं निरंतर इनके अंदर वो उर्जा वो उत्सा भरने का प्रयास कर रही हूँ क्योंकि ये मेरी अभी पहल शुरुवात है और शुरुवात में मुझे जहां तक लगता है कि मैं हर समय कोशिश कर रही हूँ कि मैं एक अच्छी स्थिती में वीलचेयर क्रिकेट असोसियेशन दिल्ली को लेकर आगे आओं और जहां तक इंस्परेशन की बाठ है तो मैं आपको बताओं कि मेरी लिए तो इंस्परेशन यही बहुत बड़ी है मुझे तो यही बहुत बड़ी ताकत देते हैं वीलचेयर पे बैट कर जब यह चौकार चेका मारते हैं तो आपको मैं बताओं इनके अंदर उर्जा का जो संचार होता है मेरे अंदर उर्जा का संचार जो है बहुत अदूत होता है मैं मनोहर मनोज है और मैं एक सिरियर जर्नलिस्ट हूँ और एडिटर हूँ एक नौमी इंडिया मैगजिन का मैंने मैं ओधर भी हूँ और क्रिकेट का मैं भी बहुत प्रेमी हूँ करिब 40 सालों से क्रिकेट को अबजर्व कर रहा हूँ भारत में जिस तरीके से आथा है लोक सिखाजी आई वीलचेयर क्रिकेट एसोसेशन क्रिकेट खेलने के अमान उन तमाम विकलांगों में और दिव्यांगों में भी पलती रहती है वह अभी सपने देखते रहते हैं और उनके सपनों को साकार करने का एक महती कारे शिखाजी ने किया है उनके नहीं परवर्तन को इस नई सोच को और एक नई पहल को बहुत-बहुत साधुबाद धन्यवाद आज बजापता एक टूर्णमेंट का एविजन क्या गया है इन्होंने सारे विल्चेर पर बैठने वाले क्रिकेट के प्रेमी खेलाडियों को इन्होंने बड़ा ही जोस और जजबा भरा कि आप र यह बड़ा ही मुर्द रूप देने के लिए प्रयासरत है शिखाजी और हमें लगता है कि यह एक पहल ना किवल भारत में बलकि पूरी दुनिया के लिए बड़े ही अनोकी पहल की जाएगी और यह क्रिकेट जो हमारा एक बहुत-बड़ा प्यार है खेल है राश्टिये ज प्रिंस्पल कमिशनर इंकम टैक्स वेस्ट वेंगाल था और और आज कई क्रिकेट मैच में यहां पर अपर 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 लिए चत्रवेदी के अनोज पर आया मैं तो बड़ी बात है कि विल्चेयर का इस प्रकार का आरेंब्मेंट करना क्रिकेट प्रेमियों के लिए और व मुखेधारा से जिनको अलग किया हुआ है सारीरिक और सामाजिक परिष्थितियों ने उनको मुखेधारा में जोड़ना उनको उतसाहित करना बारत सरकार की यह जोना ही रही है कि इवन किसी भी कारियाले में घुसने के लिए भी विल्चेयर के लोग घुस सकें उसके लिए अलग से एक क्रेलिंग बनाई जाती है तो इस प्रकार का अच्छा ही कारे किया है उनके सुब कामाएं अपनी देते हैं ताकि इस प्रकार का मैच फिर बार बार होता रहा है इसको लेकर लोगों को बहुत उस्ताइथ होना चाहिए चुकि यह मैच जो है यह रगलर बिस्निस पर होने चाहिए और इसमें क्या है कि इन्हों को जब आप इसमें इन्वाल्व करते हैं स्पोर्स में इन्वाल्व करते हैं तो थोड़ा सा एक चीज़ का ध्यान रखने है जो क्योंकि मैंने भी क्रिकेट खिला हुआ है नेशन लेवल तक खिला हुआ है तो क्या है कि इस पर बाल की स्पीड थोड़ी जादा आ रही है अगर इसी बाल की स्पीड को हलका सा हम अगर कम करके और बैट में भी जो है बैट अगर यह नॉमल बैट यूज़ करेंगे तो बहुत जादा स्पीड से जादी है बाल इनको इसी फील में जितना यह कवरेज कर सकते उतना ही इसका गाउन होना चाहिए कहीं ना कहीं यह मतलब यह शायद मिस कर रहे क्योंकि बाकी हमने फोर्स देखे बहुत अच्छा उसने डाल लगाई ठीक है वील से आप जब डाल लगाएंगे तो इतनी स्पीड नहीं आए क्योंकि इसमें मैच में क्या होता है एक कम्यूटी की फीलिंग आती है आपको लगता है कि आप जो है में धारा से जो है वो आप उनके साथ में मिक्स हो रहे हैं और उनको क्योंकि यह मैच सो सब देखी रहे हैं तो यह बहुत अच्छा मौका होता है कि इनको अपनी फीलिं सब्सक्राइब करें